तो दोस्तों नमस्कार, स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं यहां पे आपको बताने वाला हूं कि अपना Ayushman Card कैसे बना सकते हो सिर्फ 5 मिनट में। दोस्तों यहां पे नया पोर्टल को लॉन्च कर दिया गया है। अब दोस्तों सभी राज्यों का यहां पे खुद से घर बैठे आप बिल्कुल फ्री में बना सकते हो। इस वीडियो को आखिरी तक बने रहना, इसमें आपको डिटेल्स में समझाने वाला हूँ, A to Z आपको जानकारी देने वाला हूँ। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना और चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि जैसा ही कोई नया अपडेट आता है तो सबसे पहले अपडेट आपको इसी चैनल पे देखने को मिल जाता है, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों उसके लिए सबसे पहले अपना प्ले स्टोर को ओपन करना है। यहाँ पे दोस्तों आपको सर्च कर देना है आयुष्मान ऐप लिख के सर्च कर देना है। आपको दोस्तों यहाँ पे आयुष्मान कार्ड का एक नया एप्लीकेशन को जारी कर दिया गया है। यहाँ पे दोस्तों नया लोगों की तरफ से आयुष्मान ऐप लिखा हुआ है, आपको इसी पे क्लिक करना है। लोगों को ध्यान से देखो, यहाँ पे आयुष्मान ऐप इस ऐप का नाम ही है। जैसे यहाँ पे दोस्तों मैं ऑलरेडी ओपन कर दिया हूँ, यानी कि डाउनलोड कर दिया हूँ, तो ओपन बटन पे क्लिक कर देता हूँ। ओपन बटन पे जैसे ही क्लिक करूँगा तो इस टाइप से इंटरफेस खुल जाएगा। स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ, बस आपको वीडियो को आखिर तक बने रहना है, A to Z आपको जानकारी मिल जाएगा। इस टाइप से इंटरफेस खुल जाएगा। अब Ayushman Card बनाना हुआ और भी आसान। जैसे यहाँ पे देखते हो इस टाइप से स्क्रॉल डाउन करना तो नीचे लॉगिन का बटन दिख रहा है, लॉगिन बटन पे क्लिक कर देना। लॉगिन बटन पे जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे दो ऑप्शन आ जाएगा, दो तरीके से लॉगिन। एक है यहाँ पे ऑपरेटर का, तो आपको ऑपरेटर में बिल्कुल भी नहीं करना है, आपको खुद से बनाना है। तो यहाँ पे बेनिफिशरी लिखा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है इस टाइप से। उसके बाद यहाँ पे अपना एक मोबाइल नंबर डाल देना यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे वेरीफाई बटन पे क्लिक कर देना। जैसा ही क्लिक करोगे तो आप यहाँ पे जो भी मोबाइल नंबर डालोगे उस पर OTP आएगा, OTP डाल के सबमिट करना है। तो चलिए यहाँ पे मैं मोबाइल नंबर डाल के वेरीफाई कर लेता हूँ। जैसे दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो मोबाइल नंबर इंटर कर दिया, OTP भर दिया, उसको same to same captcha code को यहाँ पे भर लेना है। फिर नीचे लॉगिन बटन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है।
इस टाइप
से दोस्तों आपको लॉगिन बटन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन बटन पे जैसे ही क्लिक करोगे तो इस टाइप से प्रोसेसिंग your device बोलेगा, इस टाइप से इंटरफेस खुल जाएगा। आपको दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे सिलेक्ट स्टेट बोल रहा है तो अपना स्टेट को सिलेक्ट कर देना। जैसे दोस्तों मैं झारखंड के रहने वाला हूँ तो झारखंड बटन पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद इस टाइप से इंटरफेस खुल जाएगा। सिलेक्ट स्कीम बोल रहा है, स्कीम में दोस्तों यहाँ पे सिलेक्ट ration कार्ड को आपको सिलेक्ट करना है, यानी कि यहाँ पे आपको सिलेक्ट स्टेट ration कार्ड लिखा है। आप दोस्तों ration कार्ड से यहाँ पे बना सकते हो, तो सिलेक्ट स्टेट ration कार्ड पर क्लिक कर देना है अगर आप झारखंड से रहने वाले हो तो। यहाँ पे दोस्तों उसका सर्च बाय किससे करना चाहते हो, फैमिली आईडी पे ही आपको क्लिक रहना देना है। यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है कि फैमिली आईडी बोल रहा है मतलब आपका ration कार्ड को बोला जा रहा है। उसको सिलेक्ट डिस्ट्रिक्ट, आप कौन से डिस्ट्रिक्ट से हो उसको यहाँ पे सेलेक्ट कर देना। उसको यहाँ पे फैमिली आईडी बोल रहा है तो यहाँ पे अपना राशन कार्ड नंबर डाल देना, उसको सर्च बटन पे क्लिक कर देना है।
अब दोस्तों सब कुछ भर दिया, उसको सर्च बटन पे क्लिक कर देना है। सर्च बटन पे जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे इस टाइप से आपको सर्च किया जाएगा। जैसे यहाँ पे देखते हो इस टाइप से आपको थोड़ा सा यहाँ पे वेट कर लेना है। वेट करने के बाद दोस्तों आपको नेक्स्ट प्रोसेस खुल जाएगा। जैसे स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पे आपके ration card में जितने लोगों का भी नाम है A to Z यहाँ पे दिख जाएगा। जैसे यहाँ पे देखते हो जिसका भी दोस्तों यहाँ पे आयुष्मान कार्ड बना हुआ होगा उसके सामने इस टाइप से अप्रूव बटन दिख रहा है, जैसे यहाँ पे देख सकते हो। अब दोस्तों जिसका आयुष्मान कार्ड नहीं बना हुआ है तो आपको इस टाइप से आइडेंटिटी आ जाएगा। जैसे यहाँ पे दोस्तों आइडेंटिटी यहाँ पे लिखा हुआ है। अब दोस्तों चलिए मैं किसी एक का बना लेता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे दोस्तों इस वाले को बनाऊंगा, कमलेश सिंह लिखा हुआ है। जैसे यहाँ पे दोस्तों इस पे मैं चलिए बना देता हूँ। यही दोस्तों आइडेंटिटी अगर आपका लिखा हुआ है तो आपको बनाना पड़ेगा। अगर दोस्तों आपका इस टाइप से अप्रूव दिख जाएगा, आपका अप्रूव लिखा हुआ है तो आपका डाउनलोड हो जाएगा, आपका ऑलरेडी बन चुका है। तो चलिए आइडेंटिटी बटन पर क्लिक कर देता हूँ। आइडेंटिटी बटन पे जैसे ही क्लिक करूँगा तो इस टाइप से इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे क्या से आप वेरीफाई करना चाहते हो, यहाँ पे दोस्तों मैं आधार OTP से करना चाहता हूँ। अगर आप यहाँ पे देखते हो साफ साफ लिखा है आधार OTP से भी कर सकते हो, आप फिंगरप्रिंट से भी कर सकते हो, फेस ऑथेंटिकेशन से या तो आँख वाला स्कैन करने वाला से भी कर सकते हो। तो यहाँ पे आधार OTP से करने वाला हूँ क्योंकि मेरे आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है। तो आधार OTP button पर जैसे ही क्लिक करोगे तो आपका आधार कार्ड को यहाँ पे ऑटोमेटिक आ जाएगा। उसको यहाँ पे दोस्तों वेरीफाई बटन दिख रहा है, वेरीफाई बटन पर क्लिक कर देना है। वेरीफाई बटन पे जैसा ही क्लिक करोगे तो इस टाइप से इंटरफेस खुल जाएगा। A to Z यहाँ पे लिखना है, तो यहाँ पे येस बटन दिख रहा है, टिक करने वाला बटन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों नीचे अलाउ बटन दिख रहा है, तो अलाउ बटन पे आपको क्लिक कर देना है। अलाउ बटन पे जैसे ही क्लिक करोगे तो थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा। यहाँ पे आपके मोबाइल नंबर पे जो भी लिंक है आपके आधार के साथ उसमें OTP आएगा, तो उस OTP को यहाँ पे इस टाइप से भर देना है। जो भी आपका OTP आया है इस टाइप से आपको भर देना है। जैसे यहाँ पे दोस्तों OTP दोस्तों ऑटोमेटिक ले लेगा। जैसे यहाँ पे देखते हो आपको वेट करना है, आधार ऑथेंटिकेशन सक्सेसफुल आ गया। जैसे यहाँ पे देखते हो इस टाइप से आपका घूमने लगेगा। जैसे यहाँ पे देखते हो उसके बाद यहाँ पे आपका A to Z detail आ जाएगा। जैसे यहाँ पे देखते हो आपको स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद दोबारा से यहाँ पे देखते हो सब कुछ हो गया। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखते हो eKYC बोल रहा है ऊपर में, तो आपका यहाँ पे eKYC किया जाएगा। जैसे यहाँ पे दोस्तों eKYC लिखा है, तो आप eKYC क्या से कराना चाहते हो, तो दोबारा से आधार OTP पे क्लिक करना, उसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन कर देना, फिर से दोबारा यहाँ पे वेरीफाई बटन दिख रहा है। जैसे यहाँ पे दोस्तों वेरीफाई बटन, आपको वेरीफाई बटन पर क्लिक कर देना है। वेरीफाई बटन पे दोबारा करना इस टाइप से, उसको येस बटन पे क्लिक करना, फिर से अलाउ बटन पे आपको क्लिक कर देना है। तो आपके मोबाइल नंबर पे फिर से यहाँ पे OTP आएगा, तो OTP आने का यहाँ पे वेट करना है। तो इस टाइप से आ जाएगा। यहाँ पे दोस्तों OTP आ चुका है, तो इस OTP को फटाफट से यहाँ पे भर देता हूँ। जैसे जैसे OTP आता है बस आपको इस टाइप से OTP कर देना। उसके बाद आपका इस टाइप से रिक्वेस्ट लगेगा। जैसे यहाँ पे देखते हो उसके बाद दोस्तों आपका यहाँ पे इस टाइप से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। जैसे यहाँ पे देखते हो उसके बाद आपके आधार कार्ड में जो भी यहाँ पे पहले से फोटो है ऑलरेडी यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करके कैप्चर फोटो बटन पे क्लिक करके आपको दोस्तों एक सेल्फी ले लेना है, यानी कि फोटो क्लिक कर लेना है। तो चलिए मैं फोटो क्लिक कर लेता हूँ। मैं दोस्तों यहाँ पे फोटो क्लिक कर लिया हूँ। उसके बाद स्क्रॉल डाउन कर देना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे कुछ जानकारी आपको दिया गया है। जैसे दोस्तों अगर आपके पास मोबाइल नंबर है तो येस बटन पे क्लिक रहने देना है। यहाँ पे मोबाइल नंबर भर देना है। फिर वेरीफाई बटन पे क्लिक करना है। आपके मोबाइल नंबर पे OTP आएगा, OTP डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे सिलेक्ट रिलेशन बोल रहा है, तो आप क्या हो, यानी कि आपके जो भी हो यहाँ पे कर देना। तो चलिए यहाँ पे मैं सन बटन पे क्लिक कर देता हूँ। उसको डेट ऑफ बर्थ ऑटोमेटिक आ जाएगा। तो यहाँ पे आपका पिन कोड भर देना है आपके इलाका का। उसके बाद आपका स्टेट ऑटोमेटिक आ जाएगा, आपका डिस्ट्रिक्ट ऑटोमेटिक आ जाएगा। चेंज करना चाहते हो तो चेंज कर लेना। उसके बाद आप रूरल से हो या तो अर्बन से हो, अगर आप देहात इलाके से हो तो यहाँ रूरल क्लिक करना और अर्बन से हो तो अर्बन क्लिक कर लेना। उसके बाद दोस्तों इस टाइप से इंटरफेस खुल जाएगा। फिर आपका ब्लॉक को सेलेक्ट कर देगा, आपका पंचायत सेलेक्ट कर देने देगा, आपका विलेज सेलेक्ट करने के बाद नीचे देखते हो सबमिट बटन दिख रहा है यहाँ पे, तो सबमिट बटन पे आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं फटाफट से सब कुछ भर लेता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो सब कुछ भरने के बाद नीचे यहाँ पे देख सकते हो सबमिट का ऑप्शन आ चुका है, तो इस सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे ध्यान चीज देने वाली बात यह है कि आपको सेल्फी कभी भी यहाँ पे फोटो अपलोड करने देगा तो फोटो नहीं खिंचाना है, अदरवाइज आपका नहीं होगा, यहाँ पे सबमिट बटन नहीं दिखेगा। आपको बैक कैमरा से ही फोटो क्लिक करना है। तो चलिए यहाँ पे मैं सबमिट बटन पे क्लिक कर देता हूँ। सबमिट बटन पे जैसा ही क्लिक करूंगा तो इस टाइप से प्लीज़ your request बोलेगा, प्रोसेस होने बोलेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो साफ साफ यहाँ पे लिखेगा eKYC is complete. यहाँ पे साफ साफ जैसे यहाँ पे देख सकते हो आपका दोस्तों आयुष्मान कार्ड बन के रेडी हो चुका है। यहाँ से आप डाउनलोड कार्ड बटन पे क्लिक करके डायरेक्टली यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हो। तो इस टाइप से आप घर बैठे अपना मोबाइल से आयुष्मान कार्ड बना सकते हो, साथ में डाउनलोड भी कर सकते हो सिर्फ 5 मिनट में। आप दोस्तों किसी भी राज्य का ईजी तरीके से आप बना सकते हो। I hope दोस्तों अगर मेरे द्वारा बताया गया थोड़ा सा भी वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। उसके बाद दोस्तों अगर डाउनलोड करना है तो डाउनलोड कार्ड बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही डाउनलोड कार्ड बटन पे क्लिक करोगे तो इस टाइप से प्रोसेसिंग ले।